हलो एबरीवन मैं हूं द्विंदर सल आप सबका अपने वीडियो चैनल पर सवागत करती हूं फ्रेंट्स आज की जो वीडियो है वो है धसी हुई आखे कि आंगं में आखों के डार्ट सर्क्ल्स या धसी हुई आखों को कैसे ठीक कर सकते हैं तो वीडियो में बने रहीएगा फ्रेंट्स तो सबसे पहले आपको लेने है फ्रेंट्स चार बदाम यानि कि फोर एलमेंट बहुत ही अच्छे होते हैं यह हमारी स्किन के लिए फ्रेंट्स एलमेंट में क्या होता है बिटामन ई, बिटामन डी और पोटेशियम का खजाना है और इसमें कैल्शियम और मेगनेशियम भी होता है फ्रेंट्स तो यह हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है और उसमें मिलाना है आपको फ्रेंट्स गुलाब जल गुलाब जल के आप दो बड़े चम्मस लेंगे गुलाब जल में फ्रेंट्स एंटी ऑक्सिजन्ट, एंट्री इप्लेमेंट्री और एंट्री बैक्टेरियल भी गुलाब जल यह हमारी आखों को जलने से भी बचाता है तो इतने सारे गुन होने के लिए होते हैं जो इसको हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं तो आपने इसको अच्छा सा इसको ग्राइंड करके इसका अच्छा सा अपने पेस्ट बना लेना है लेकिन इसको आप छनी में चानेंगे और जो जूस होगा इसका वो हमने यूस करना है और ये वाला जो है इसको आप सकरब के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं ये बहुत अच्छा होता है आप इसे फेंक ही है नहीं सकरब के लिए अपने फेस पर लगाईए तो बहुत बढ़िया काम करेगा उसके बाद आपने डालना है एक बिटामिन E का कैपसूल बिटामिन E का कैपसूल डार्क सरकल्स के लिए भी अच्छा है और हमारी सकिन को फेर भी करता है और हमारी सकिन को नरिश्मेंट मी देता है और इसमें मिलाना है आपको साथ में एक बड़ा चमच जैतून का तेल यानि की अलवी ओयल अलवी ओयल में फ्रेंड्स विटामिन E तो होता ही है साथ में इसमें एंट्री अक्सिडेंट्स भी मिनरल्स भी पाया जाते हैं और विटामिन्स के इलावा इसमें काफी ऐसे पौश्च तत्व होते हैं जो हमारी सकिन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और उसके बाद आपको मिलाना है एक चमच एलो वीरा जैल arrow vira gel का तो सभी को फाइदा पता ही है यह हमारी skin के लिए एक अमरित कहा जाता है आपने क्या करना है एक arrow vira gel का एक चमस मिलाना है यह हमारी skin को hydrate भी करता है साथ में हमारी skin के जो काले गेरे या dark circles हो गए या कहीं dark sports हो गए हैं उनको भी दूर करता है हमारी skin को young करता है तो यह सारी चीज़े आपने अच्छे से मिला लेनी है इनको mix करके यह आपकी एक बहुत ही अच्छी वाली cream तयार हो गई है और इसको आपने एक container में भरके आपने रख लेना है ताकि यह आपकी काफी दिनों के लिए हो जाए हाँ और friends अगर किसी को acne की problem है तो वो olive oil को skip कर दे और उसकी जगा वो narial का तेल यूज़ कर सकता है अगर उसके पास narial का तेल है तो वो यूज़ कर सकता है या फिर आप element oil भी ही यूज़ कर सकते है तो आप दोनों में से कोई भी एक चीज़ यूज़ कर सकते है और जिसको acne की problem नहीं है तो friends वो olive oil यूज़ करें तो उसके लिए बहुत ही best है आप इसे अच्छे से इसे container में save करके रख दीजिए या आपके लिए कम से कम 15 days के लिए हो गई है और हाँ friends अगर आप ताजा aloe vera यूज़ करते हैं तो सिर्फ उतने ही time के लिए बनाईए जितना मला एक दिन के लिए आपको जो यूज़ के लिए चाहिए और अगर आप 15 दिन के लिए से करना चाहते हैं तो market का ही aloe vera gel यूज़ करिए आप कोई भी अच्छा aloe vera यूज़ कर सकते हैं जो भी आपको gel अच्छा मिले और उसके बाद आपने करना कैसे है कि आपने थोड़ा सा अपनी हाथ पर लेना है fingers बे और गोल गोल करके round round में अपनी आखों की मालिश करनी है कम से कम पांच मिनट के लिए मसाज करिए और friends रोज रात को सोने से पहले आपको ये करना है और कम से कम daily रोज करना है पांच मिनट जरूर रोज मालिश करनी है और साथ में friends एक चीज और कहना चाहूंगी कि इसमें stress ना ले stress से भी आपकी आखें धस जाती है dark circles हो जाते हैं और पानी अपना जरूर पिए पानी बहुत ही अच्छा होता है और ऐसे आपने पांच मिनट के लिए मसाज करनी है और इसे ऐसे ही छोड़ देना है morning में आपने face दोना है रात को face नहीं दोना है इसे लगा के आप ऐसे ही छोड़ दीजिए और कम से कम one month इसको regular use करिए ये आपको बहुत ही अच्छा result देगा और उसके साथ आपको और क्या काम करना है जब आप मालिश कर लो उसके बाद अपनी हथेलियों को दोनों को अच्छे से आपने गरम करना है कम से कम 3-4 सेकिंड के लिए अच्छे से से गरम करिए और 4 सेकिंड के लिए अपनी आँखों पर रखिए ऐसा आपको दो बर करना है इससे क्या होगा कि आपकी आँखों को relax मिलेगा और आपका जो आँखों का blood circulation है वो भी ठीक होगा आपकी eyesight भी नजर भी आपकी अच्छी होगी dark circus भी खतम होगी और जो धसीवी आखे हैं फ्रेंट्स वो भी ठीक होगी तो ये थी मेरी छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए तो मेरी वीडियो को like share करना मत भूलिएगा